नमस्कार बहुत स्वागत आपका इस्पेशल रिपोर्ट में मैं हूँ आपके साज रूती शवास्तो सबसे पहले इस्पेशल रिपोर्ट में बात इस्वाइल पर हमले की क्योंकि इस्वाइल पर ऐसा हमला हुआ है जो 7 अक्टूबर के बाद नहीं हुआ था हिजबुला ने इस्राइल के दूसरे सबसे बड़े शहर पर सौर राकट दाके हैलत की बात तो ये है कि इस्राइल का आरें डोन इन राकेट्स को रोकने में फेल साबित हुआ और फिर जमीन पर जो तबाही मची उसे देखकर नतनियाहू भी हैरान रह गए देखे रपोर्ट इस्राइल में ये एक काला रविवार है 7 अक्तूबर 2023 के बाद इस्राइल पर सबसे बड़ा हमला हुआ है मिजाइल अटाक हुआ है रॉकेट अटाक हुआ है ऐसे वीडियो इस्राइल में वाइरल हो रहे हैं जिन पर हिजबुल्ला की च्छाप लगी हुई है एक साथ इतने हमलों को देखकर नेतनियाहू और उनके वार क्याबिनेट में खलबली मच गई है क्योंकि हिजबुल्ला ने इस्राइल को उस शहर पर हमला किया है जो आबादी के लिहाज से तलवीव के बाद इस्राइल का दूसरा सबसे बड़ा शहर है ये है हाइफा हाइफा यानि इस्राइल की सबसे बड़ी बंदरगा हाइफा मतलब इस्राइल का सबसे बड़ो अध्यों की गिलाता हाइफा मतलब डिफेंस इंडस्ट्री हाइफा मतलब इस्राइल की अर्थ्रवस्ता की रीड क्या हाइफा पर हुआ हमला इस बुल्ला का पेजर बम वाले अटैक का बदला है क्या हाइफा को हिलाकर इसराइल को इस बुल्ला ने सबसे वड़ी वार्णिंग दे दी है इसमुला ने इसराइल को उस अट्टे को टारगेट बनाने का दावा किया है जहां से फाइटर जेट उड़ कर लिबनान पर बंबारी कर रहे हैं इसमुला ने अपना बड़ा टारगेट इसराइल रमात डेविड एयरबेस को बनाया है यह एर बेस हाइफा से करीब 20 किलो मीटर दक्षिनपूर में है मैप पर देखिए यहाँ पर हाइफा है और यहाँ पर है इसराइल का बहुत ही खास और सीक्रेट रमात एर बेस यह दोनों जगा लिबनान बॉर्डर से 70 से 80 किलो मीटर के दायरे में है रमात एर बेस पर इसराइल एर फोर्स के F-16 फाइटर जेट की 3 स्कौर्डरन तैनात है यानि 50 से ज्यादा F-16 इसी एर बेस पर तैनात है रमात एर बेस पर इसराइल की 2 ड्रोन स्कौर्डरन भी है जिनके मदद से दक्षिनी लिबनान में बंबारी की जाती है इस एरवेस और आसपास के इलाके में हिजबुला ने सौ से ज्यादा रॉकेट दागे है कुछ रॉकेट हाइफा में करियाद बाइलिक इलाके में भी गिरे यहाँ पर लगी आग से आप अंदाजा लगाईए कि हिजबुला की फायर पावर इसराइल के लिए कितनी हानिकारक है हिजबुला का दावा है कि उसने फादी वन और फादी टू रॉकेट से हमला किया है यह ऐसा रॉकेट है जिसको पहली बार इस्तिमाल किया गया है फादी वन 220 मिलिमीटर वाले कैलिबर का रॉकेट है और इसकी रेंज 80 किलोमीटर है जबकि फादी टू 302 मिलिमीटर कैलिबर का रॉकेट है और इसकी रेंज 105 किलोमीटर बताई जा रही है फादी रॉकेट सीरिया के M302 रॉकेट की नकल बताया जा रहा है लेकिन ये बात सच है कि हमास के 7 अक्तूबर वाले हमले के बाद से ये हिजबुला का सबसे बड़ा हमला है इस अटाक में इसराइल का कितना नुक्षान हुआ है इस पर नेतन याहू अभी खामोश है लेकिन तस्वीरे बता रही है कि हिजबुला का हमला कितना खतरनाक था क्या हिजबुला ने हाइफा पर हमला करके पेजर बंब वाले अटाक का बदला ले लिया है क्या हिजबुला ने हाइफा को हिला कर इसराइल को सबसे बड़ी वार्णिंग दे दी है इस वक्त इसराइल में जैसे धारा 144 लागू है बाहर यानि सडक और बाजार में दस लोगों के एक जगा एकटे होने पर पाबंदी लगी है जबकि घरों या किसी बिल्डिंग के अंदर 100 लोगों को एक जगा होने पर मना किया गया है हिजबुल्ला के हमलों के बाद उत्तर इसराइल में बहुत ज़्यादा खौफ है गोलान की पहाड़ियों पर स्कूल बंद कर दिये गए है गलीली, हाइफा और बेतशीन इलाकों में स्कूल बंद करने का ओर्डर है जोलाई 2024 में इस ड्रोन वीडियो को रिलीज करके हिजबुल्ला ने इसराइल को चौका दिया था जब उसके एक ड्रोन ने इसराइल के कैई खौफिया ठिकानों की रिकॉर्डिंग की और उसके पूरी जानकारी बेरूत में हिजबुल्ला हेटकॉर्टर को भेज दी थी पूरे इसराइल में इस ड्रोन पुटिज ने कोहराम मचा दिया था तब हिजबुल्ला ने दावा किया था कि इसराइल के इंचिंज लाके और उसके बड़े ठिकानों की तफसील उसके पास पहुँच चुकी है हिजबुल्ला ने इसराइल को डराने वाला वीडियो रिलेस किया तो नेतन याहू की सरकार के हाथ पाउं फूल गए नए ड्रोन वीडियो में हिजबुल्ला ने दिखाया है कि उसका एक ड्रोन इसराइल के ऊपर उड़ रहा है दस मिनट की इस फुटेज में ड्रोन इसराइल के कई शहरों पर उड़ा है 18 जून 2024 को हिजबुल्ला का जो ड्रोन इसराइल में घुसा वो कई खुफिया ठिकानों की तस्वीर खीच कर वापिस लेबनान ले गया इसराइल उसका कुछ भी नहीं बिगाड़ पाया ये ड्रोन उत्री इसराइल के किरियाज शमोना, नहरिया, सपद, कारमील, अफूला शहरों से लेकर इसराइल के हाइफा पोर्ट तक उड़ता हुआ दिखाये गया अब इसी ड्रोन पुटेज का इस्तिमाल करके हिजबुल्ला ने इसराइल को काला रविवार वाला तौफा दिया है याँग बता रही है कि हिजबुल्ला ने जो वार्निंग दी थी, वो वाकई बहुत खतरनाक थी दस मिनट के वीडियो में इस ड्रोन ने ऐसे ऐसे ठिकानों को फिल्माया है जिसे देख कर नेतन याहू को मुसाद समयत इसराइली सेना के हर कमांडर की मीटिंग बुलानी पड़ी इस बुल्ला के ड्रोन से हाइफा का पोर्ड भी रिकॉर्ड किया गया था इस वीडियो में इसराइली हत्यारों की कमपनी रफायल का कॉम्पलिक्स भी फिल्माया गया था मिसाल के गुदाम, एर डिफेंस सिस्टम, पंडुबी कमांड सेन्टर से लेकर कैई अड़े रिकॉर्ड किये गए इस वक्त इसराइल लिबनान बॉर्डर के करीब कैई लाके खाली हो चुके हैं लिबनान के बॉर्डर के आसपास 60 किलो मीटर के दायरे में 30 हजार की आबादी अपना घर छोड़ कर जा चुकी है लेकिन दहशत इसराइल में भी है उसके किरियाच शमोना जैसे शहर खाली पड़े है एक लाक से ज्यादा लोग डक्शन इसराइल की तरफ पूट कर चुके है हाइफा जैसे शहर में भी डर पसरा हुआ है अब हाइफा और आसपास हुए रॉकेट अटैक ने युद का ताफमान बढ़ा दिया है इसराइल और हिजबुल्ला का अगोशित युद अब घजा पर बंबारी जैसा खतरनाक होता जा रहा है बारवे महीने में इसराइल पर रॉकेट बाजी और लिबनान पर बॉम्बिंग से हालात ऐसे हैं कि शायद कोई दिन गुजरता हो दोनों में इसे एक पक्ष हमला नहीं करता है इसराइल और हिजबुल्ला के अगोशित युद में अब तक इसराइल के 26 नागरिक और 22 सैनिक हिजबुल्ला के हमलों में मारे गए हैं जबकि नसरल्ला के 502 लडाके अब तक मारे जा चुके हैं ये लिबनान के मिलिशिया को बड़ा जठका है इसलिए नसरल्ला और हिजबुला धूनो आगबुला है पेजर बम वाले सीरियल ब्लास्ट के बाद हिजबुला बड़ा बतला लेना चाहता है लेबनान और इसराइल के बीच ताजा हमलों के बाद युद्ध पक्का माना जा रहा है क्योंकि हिजबुला के टारगेट पर अब इसराइल के ऐसे ऐसे मिलिटरी बेस है जिसकी नेतन याहू को उम्मीद भी नहीं थी